तो दोस्तों camera से अच्छे अच्छे फोटो click करना, सेल्फी click करना और उसके बाद उसे अपने सोशल मीडिया पर अपने फ्रेंड के साथ, फेसबुक पर दोस्तों के साथ शेयर करना किसे नहीं अच्छा लगता, सभी को अच्छा लगता है। लेकिन दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको आपके camera की एक ऐसी ज़बरदस्त ट्रिक बताएंगे जिससे दोस्तों आप अपने फ़ोन के नॉर्मल camera जो आप यूज़ कर रहे हैं उसी camera के अंदर कई मल्टीपल फ़ोटोज़ को, जी हाँ, एक फ़ोटो, दो फोटो, तीन फोटो, चार फोटो, आठ फोटो, सात फोटो, नौ फोटो, उसे एक ही फोटो में फ्रेम करके click कर सकते हैं मल्टीपल फोटो को। और दोस्तों काफ़ी कमाल का फीचर है camera का। तो दोस्तों अगर आप भी बहुत सारी फ़ोटोज़ को एक ही फोटो में click करना चाहते हैं, खींचना चाहते हैं, तो उन सभी फोटो को आप एक ही फोटो में मर्ज करके click कर सकते हैं, कैप्चर कर सकते हैं। तो इसके लिए दोस्तों आपको अपने phone ke camera के अंदर एक सेटिंग को ऑन करना होगा। उसके बाद दोस्तों आप बहुत सारी फ़ोटोज़ को एक ही फ़ोटो में click कर पाएंगे। दोस्तों ये जानने के लिए, सीखने के लिए आपको इस वीडियो को एंड तक देखना होगा। छोटी सी वीडियो होने वाली है, मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि ये वीडियो एंड तक देखने के बाद आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा और आप camera की ये ट्रिक जानकर चौंक जाएंगे और अपने दोस्तों को भी चौंका सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आपको लेकर चलते हैं फ़ोन की स्क्रीन पर और आपको बताते हैं कैसे आप मल्टीपल फ़ोटोज़ को एक ही फोटो के अंदर click कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो शुरू करें उससे पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि सबसे पहले यहाँ पर आप इस बटन को प्रेस करके वीडियो को कर दीजिए लाइक, उसके बाद सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर दीजिए। इतना करने के बाद दोस्तों आपको नीचे कमेंट बॉक्स में जाना, कमेंट बॉक्स में आपको एक अच्छी सी कमेंट लिख देनी है। आपको कमेंट बॉक्स में लिख देना है नाइस camera trick और इस तरीके से सेंड कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको बैक आना और इस वीडियो को आपके जितने भी दोस्त हैं, फ्रेंड्स हैं, आपके व्हाट्सएप में जितने भी ग्रुप हैं उन सभी पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करना है ताकि ये ट्रिक ज़्यादा से ज़्यादा लोग सीख पाएँ, यूज़ कर पाएँ। आप जैसे इतना कुछ कर लेते हैं तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। सो दोस्तों जैसा कि मैंने शुरुआत में बताया, अगर आप भी कई फोटो को एक फोटो में कैप्चर करना चाहते हैं, वो भी आपके फ़ोन में जो camera दिया होता है इस कैमरे की मदद से, आपको कोई भी एप्लीकेशन वगैरह कुछ भी इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है। अब बस दोस्तों आपको अपने camera में एक सेटिंग ऑन करनी है। उसके बाद दोस्तों आप जितनी फ़ोटो कैप्चर करना चाहते हैं आपको उतनी फ़ोटो click कर लेनी है। तो अब दोस्तों आप वीडियो को बहुत ही ध्यान से देखिएगा। तो सबसे पहले दोस्तों आपको अपना camera जो है ओपन कर लेना है। अब दोस्तों आप जैसे अपना camera ओपन करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों आप देखते हैं camera आपको सामने ऐसा कुछ इंटरफेस दिखाई देगा। तो यहाँ पर दोस्तों अब आपको क्या करना, ऊपर थ्री लाइन दिखाई दे रही है, आपके फोन में सेटिंग का ऑप्शन दिखाई देगा, तो वहां पर आपको आना है और यहाँ पर दोस्तों आपको एक ऑप्शन दिखाई दे जाएगा कॉलेज का, तो यहाँ पर आपको टैप कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पर आपके सामने कुछ ऑप्शन दिखाई देंगे कि आप एक फ़ोटो के अंदर कितने फ़ोटो ऐड करना चाहते हैं। जैसे कि यहाँ पर दो फोटो का ऑप्शन है, यहाँ पर भी दो फोटो का ऑप्शन है, यहाँ पर चार फोटो का ऑप्शन है, यहाँ पर तीन फोटो का ऑप्शन है, यहाँ पर भी तीन फोटो का ऑप्शन है और यहाँ पर छः फोटो का ऑप्शन है। तो मैं आपको छः फोटो वाला करके दिखाता हूँ। आपको यहाँ पर इस पर छः वाले पर सेलेक्ट कर लेना है। अब यहाँ पर दोस्तों आपके सामने ऐसा कुछ इंटरफेस दिखाई देगा। तो अब दोस्तों आपको क्या करना है, फोटो लेनी है। तो चलिए मैं यहाँ पर अपनी पहली फोटो click कर देता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने पहली फोटो click कर ली। अब दोस्तों यहाँ पर मैं अपनी दूसरी फोटो click करता हूँ। तो यहाँ से मैंने अपनी दूसरी फोटो click कर ली। उसके बाद दोस्तों मैं यहाँ पर आता हूँ और अपने फ़ोन से तीसरी फ़ोटो click कर लेता हूँ। तो मैंने तीसरी फ़ोटो click कर ली। उसके बाद दोस्तों मुझे क्या करना, चौथी फ़ोटो click करनी है। तो चलिए मैं यहाँ से अपनी चौथी फ़ोटो click कर लेता हूँ और यहाँ से आने के बाद फिर मैं पाँचवीं फ़ोटो को click करता हूँ। तो यहाँ पर मैं कुछ लेकर जो है चलिए एयरबड्स ले लेता हूँ और यहाँ पर मैं अपनी पांचवी फ़ोटो इस तरीके से click कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आने के बाद मैं अपनी छठी फ़ोटो click करता हूँ। तो यहाँ पर मैंने छठी फ़ोटो click कर ली और यहाँ पर आने के बाद दोस्तों एक बार फिर से मैं अपनी सातवीं फ़ोटो click कर लेता हूँ और यहाँ पर एक बार फिर से मैं यहाँ पर इस तरीके से, तो कुल मिलाकर तीन तीन छः तीन नौ फोटो मैंने click की हैं। अब दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है, एक बार फिर से प्रेस करना है। अब दोस्तों यहाँ पर आप देखते हैं आपकी सभी फोटो जो है वो आ चुकी हैं। अब दोस्तों यहाँ पर आपको बीच वाले पे प्रेस करना है और उसके बाद दोस्तों आपको इस camera से बाहर निकल आना है। अब दोस्तों यहाँ पर मैं आपको अपनी गैलरी में लेकर चलता हूँ और दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं ये सभी फोटो जो मैंने click की थी एक ही फोटो के अंदर जो है दोस्तों आ चुकी हैं। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं ना कितनी ज़बरदस्त ट्रिक, पूरी नौ फोटो। तो आप जितनी फोटो चाहे उतनी फोटो जो है कैप्चर कर सकते हैं। यहाँ पर जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं, आप जैसे यहाँ पर आएंगे उसके बाद कॉलेज में जाएंगे तो आपको जितनी फोटो खींचनी है आपको वहाँ पर टैप करना है। जैसे कि आपको दो फोटो ऊपर नीचे click करनी है तो यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, दो फोटो भी click करके मैं यहाँ पर पहली फोटो click करता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको आना है और यहाँ पर आने के बाद दोस्तों यहाँ पर अब मैं अपनी दूसरी फ़ोटो यहाँ पर click कर लेता हूँ और यहाँ पर दोस्तों आप देखते हैं हमारी दोनों फ़ोटो जो है वो कैप्चर हो चुकी हैं और यहाँ पर मैं इसे अपनी गैलरी में इस तरीके से देख सकता हूँ बड़ी ही आसानी से। दोस्तों यहाँ पर आपको मैं दिखा दूँ, ये दोनों फ़ोटो भी हमारी गैलरी में जो है वो आ चुकी हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देखते हैं ये दोनों फोटो हमारी गैलरी में आ चुकी हैं। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आप मल्टीपल फ़ोटो को अपने camera से ही एक फ़ोटो में फ्रेम कर सकते हैं। और दोस्तों आप लोगों को ये camera की ट्रिक कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर आपके camera में ये ट्रिक नहीं है, वर्क नहीं कर रही है, आपको सेटिंग नहीं मिल रही है, तो आप अपने फ़ोन का मॉडल नंबर, आप कौन सा फ़ोन यूज कर रहे हैं कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। I hope दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी, वीडियो से काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और आगे भी ऐसी वीडियो के लिए चैनल सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिए। आपका दिन शुभ हो।